तो हम क्षेत्रमिति का चैप्टर कर रहे थे, उसका नाइन्थ वाला जो क्वेश्चन है वो हम आगे कंटिन्यू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में हमें दे रखा है कि लेंथ जो है रेक्टेंगल की ट्वेंटी फोर मीटर है, ब्रेथ टेन मीटर है और इसका पेरीमीटर हमें पता करना है। तो सबसे पहले हम एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेते हैं। इसकी लेंथ हमें टेन मीटर दे रखी है और ब्रेथ हमें सॉरी ट्वेंटी फोर मीटर और टेन मीटर दे रखी है। आयत की लंबाई चौबीस और चौड़ाई दस मीटर है, इसका हमें पेरीमीटर पता करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या होता है। होता है two into length plus breadth. ठीक है, तो अब इसके अंदर ये तो था फॉर्मूला, अब इसके अंदर हम वैल्यू पुट कर लेते हैं। टू मल्टीप्लाई बाय लेंथ कितनी है ट्वेंटी फोर और ब्रेथ कितनी है टेन। ठीक है, तो ब्रैकेट पहले सोल्व करेंगे। ट्वेंटी फोर और प्लस कितने हो गए, twenty four plus ten is equal to thirty four. इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आंसर आएगा सिक्सटी एट। चार दूनी आठ, छः तीन दूनी छः, ठीक है, तो अड़सठ है, तो इसका आंसर आएगा नाइन्थ का सिक्सटी एट मीटर। ठीक है, तो इसके बाद हम टेंथ क्वेश्चन करते हैं। टेंथ क्वेश्चन में बढ़ते हैं। ये दे रखा है rectang length of a rectangle is twenty five metre and breadth is twenty, find its perimeter. सबसे पहले हम एक रेक्टेंगल ड्रॉ करते हैं। ठीक है, इसकी क्या दे रखा है, जो लेंथ है ये है ट्वेंटी फाइव और ब्रेथ है ट्वेंटी। ठीक है, तो सेम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, perimeter is equal to two multiply length plus breadth. Perimeter में रख के टू मल्टीप्लाई बाय लेंथ कितनी है ट्वेंटी फाइव, ब्रेथ कितनी है ट्वेंटी, तो इनको ब्रैकेट को सोल्व कर लेंगे पहले। Twenty five plus twenty forty five, forty five multiply by two is equal to ninety. Answer, इसका आंसर है नाइन्टी। ठीक है, अब इलेवेंथ क्वेश्चन है, perimeter of a rectangle is two fifty. अब हमें पेरीमीटर दे रखा है दो सौ पचास मीटर, हमें पेरीमीटर दे रखा है दो सौ पचास मीटर, ब्रेथ दे रखी है ट्वेंटी मीटर। अब हमें इसकी लेंथ का पता लगाना है। ठीक है, तो पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या होता है, two multiply by length plus breadth, ठीक है। अब हमें पेरीमीटर दे रखा है तो पेरीमीटर की वैल्यू हम इसके अंदर पुट कर देंगे। टू मल्टीप्लाई लेंथ हमें पता करनी है प्लस, ठीक है। अब हमें ब्रेथ तो दे रखी है तो ब्रेथ की वैल्यू हम इसके अंदर रख देंगे, ठीक है। तो टू फिफ्टी, अब इन दोनों की वैल्यू बराबर करने के लिए हम इसे टू से डिवाइड कर देंगे, बाय में two multiply by length twenty, ये सेम टू सेम लिख के बाय में टू लिख दो। ये टू से टू कट गया, ये इसका हाफ कर देंगे, वन फिफ्टी आ जाएगा, नहीं वन ट्वेंटी फाइव, दो एक कम दो, दो दूनी चार, दो पाँच दस, एक सौ पच्चीस, ये दो से ये दो कट गया, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, हम इसकी लेंथ निकालनी है, तो length is equal to one twenty five minus twenty, one zero five metre answer. मैं वो दोबारा समझा देती हूँ। देखो हमें पेरीमीटर दे रखा था 250 मीटर, ब्रेथ दे रखी है 20 मीटर, हमें इसकी लंबाई पता करनी है। सेम वैल्यू, ये सेम फॉर्मूला लिख देंगे, perimeter is equal to two multiply by length plus breadth. Hindi में समझा देती हूँ। परिमाप ज्ञात करना है तो दो गुणा में लंबाई प्लस चौड़ाई, इसका फॉर्मूला है। सारी वैल्यू जो है इस फॉर्मूले के अंदर पुट कर देंगे। पेरीमीटर जो है परिमाप है उसको यहाँ लिख देंगे, दो गुणा में सेम टू सेम। लंबाई हमें ज्ञात करनी है तो लंबाई की जगह पे लिख दूंगी, ब्रेथ हमें पता है बीस मीटर, तो बीस मीटर यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। अब इन दोनों को बराबर करने के लिए मैंने इनको दो से डिवाइड कर लिया, ढाई सौ बटे में दो और इन इस पूरी वैल्यू के नीचे दो लिख दिया, ठीक है। ये दो से ये दो कट गया, इसको हाफ करा, दो से काटा तो एक सौ पच्चीस आ गया। अब यहाँ पे क्या लिखना है, लेंथ बराबर में एक सौ पच्चीस माइनस बीस, क्योंकि यहाँ पे प्लस है तो यहाँ के ये माइनस हो जाएगा, तो एक सौ पच्चीस में से मैंने बीस घटा दिया तो एक सौ पाँच आंसर आ गया, ठीक है। तो इसका आंसर है एक सौ पाँच। Perimeter of rectangle two fifty metre breadth is twenty metre, find its length है, तो इसकी वन ज़ीरो फाइव मीटर जो है इसकी लेंथ आ जाएगी। I hope आपको ये समझ आ गया होगा।